आज हम अभ्यास 16 बी के प्रश्नों को हल करेंगे, जो घनाभ और घन के आयतन पर आधारित है। ये आकृति हमारी घनाभ है और घनाभ के आयतन का सूत्र होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। जैसे यदि एक घनाभ की लंबाई L है, चौड़ाई हमारी B है और ऊंचाई हमारी H है, तो घनाभ का आयतन वॉल्यूम V बराबर हो जाएगा L गुणे B गुणा H। तो घनाभ के आयतन का सूत्र होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। आयतन क्या है? किसी भी वस्तु के द्वारा घेरे गए कुल स्थान की माप जिस भौतिक राशि के द्वारा की जाती है उसे हम आयतन कहते हैं। यानी वस्तु द्वारा घेरे गए कुल स्थान की माप ही हमारे क्या कहलाता है? आयतन कहलाता है। और घन क्या हो जाएगा? यदि किसी घनाभ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों बराबर हो जाए तो उसे हम घन कहते हैं। तो घन में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों कैसी होती है? बराबर होती हैं। तो चूँकि घन में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों बराबर होती है तो हमने ये भुजा मान ली, तो भुजा की घातें तीन हो जाएगा, भुजा का क्यूब, क्योंकि लंबाई की जगह भुजा, चौड़ाई की जगह भुजा और ऊंचाई की जगह भुजा आ जाएगी, तो भुजा की घातें तीन हो जाएगा। और भुजा को हमने ए मान लिया, घनाभ में मान लो, तो ये हो जाएगा घनाभ का आयतन बराबर भुजा का क्यूब यानी ए क्यूब। तो अभ्यास सोलह बी का पहला सवाल कह रहा है कि नीचे दी गई लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई वाले घनाभों के आयतन ज्ञात कीजिए। तो पहला पार्ट है, लंबाई हमको आठ सेंटीमीटर दी गई है, यानी एल का मान हमारा आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। चौड़ाई हमको पांच सेंटीमीटर दी गई, यानी बी बराबर पांच सेंटीमीटर हो जाएगा और ऊंचाई एच बराबर हमारा चार सेंटीमीटर हो जाएगा। तो लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, घनाभ का आयतन सूत्र होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, यानी एल गुणा बी गुणा एच हो जाएगा हमारा। एल की माप आठ सेंटीमीटर है, बी की माप पांच सेंटीमीटर है और एच की माप चार सेंटीमीटर है। तो आठ में पांच के आठ पांच चालीस और चालीस में चार गुणा का हो जाएगा एक सौ साठ सेंटीमीटर। सेंटीमीटर सेंटी तीन बार है तो गुणा करेंगे तो हो जाएगा सेंटीमीटर की घाते तीन या एक सौ साठ घन सेंटीमीटर, यही हमारा आंसर निकल आएगा। इसके सेकंड पार्ट में कह रहा हमसे कि लंबाई 80 सेंटीमीटर है, यानी एल की जो वैल्यू है वो हम 80 सेंटीमीटर दी गई है। चौड़ाई 40 सेंटीमीटर है, ब्रेड्थ बी का मान हमारा 40 सेंटीमीटर दिया गया है और हाइट ऊंचाई एच हमको एक मीटर 20 सेंटीमीटर दी गई है।
अब ये सेंटीमीटर ये सेंटीमीटर मीटर में दिया गया है, तो इस मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे। हम जानते हैं एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं और बीस सेंटीमीटर और है, तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर और ये बीस सेंटीमीटर हम और जोड़ देंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस सेंटीमीटर। तो जो हाइट होगी हमारी वो एक सौ बीस सेंटीमीटर निकल आएगी। अब घनाभ का आयतन ज्ञात करना है, तो घनाभ का आयतन v बराबर हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। तो सबकी वैल्यू रख देंगे हम। लंबाई हमारी 80 सेंटीमीटर है, चौड़ाई हमारी 40 सेंटीमीटर है, ऊंचाई हमारी 120 सेंटीमीटर है। सब में सेंटीमीटर आएगा, सेंटीमीटर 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 गुणा होगा तो सेंटीमीटर क्यूब रख दिया। घनाभ का आयतन सेंटीमीटर क्यूब में निकलेगा। तो आठ चौक बत्तीस, तीन सौ बीस हो गया ये, एक जीरो दो जीरो, तो एक जीरो और बढ़ा देंगे, गुणा एक सौ बीस, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो हो जाएंगे। बाद में चौबीस की चार हासिल लगी दो, बात ये छत्तीस सैंतीस अड़तीस, तो ये निकला है तीन लाख चौरासी हजार सेंटीमीटर क्यूब या घन सेंटीमीटर। यही हमारा आंसर निकल आएगा। तीसरे पार्ट में लंबाई हमको चौदह सेंटीमीटर दी गई है, चौड़ाई हमको आठ दशमलव पांच सेंटीमीटर दी गई है और ऊंचाई हमको पांच सेंटीमीटर दी गई है। हमें घनाभ का आयतन ज्ञात करना, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड। तो v बराबर तो लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, सबके मान रख देते हैं हम। L का मान चौदह सेंटीमीटर है, B का मान आठ दशमलव पांच सेंटीमीटर है, H का मान पांच सेंटीमीटर है और सेंटीमीटर तीन बार गुणा करेंगे तो हो जाएगा घन सेंटीमीटर या सेंटीमीटर की घाते तीन। चौदह का गुणा करेंगे, चौदह पंचे सत्तर की जीरो हासिल लगी सात, चौदह अट्ठे एक सौ बारह और सात एक सौ उन्नीस, एक अंक बाद दशमलव एक दशमलव लगा देंगे, गुणा पांच सेंटीमीटर क्यूब। पांच गुणा करें पांच नौ पैंतालीस की पांच हासिल लगी चार, पांच एकम पांच चार नौ, पांच एकम पांच, तो हमारा आंसर निकल आएगा पांच सौ पंचानवे सेंटीमीटर क्यूब या घन सेंटीमीटर। फोर्थ पार्ट में को लंबाई 1.4 सेंटीमीटर दी गई है, चौड़ाई को दशमलव पांच सेंटीमीटर दी गई है और ऊंचाई दशमलव चार मीटर दी गई। ये सेंटीमीटर में दिया होगा, ये मीटर में दिया गया है। तो हम क्या करते हैं, हल करते समय एक ही पद्धति में होनी चाहिए, तो हम इस मीटर को सेंटीमीटर में बदल देते हैं। तो हम जानते हैं एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है, तो जीरो दशमलव चार और मीटर बदला सेंटीमीटर में, तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, सौ को गुणा कर देंगे हम तो ये बदल जाएगा हमारा सेंटीमीटर में। तो सौ चौके चार सौ, एक अंक बाद दशमलव लग जाएगा तो निकल आएगा चालीस सेंटीमीटर। तो लंबाई का मान 1.4 सेंटीमीटर, चौड़ाई का मान दशमलव पांच सेंटीमीटर, ऊंचाई का मान 40 सेंटीमीटर हो जाएगा। हमें घनाभ का आयतन ज्ञात करना है तो घनाभ का आयतन v बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। घनाभ का आयतन v बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। तो लंबाई का मान एक दशमलव चार सेंटीमीटर, चौड़ाई का मान जीरो दशमलव पांच सेंटीमीटर, ऊंचाई का मान चालीस सेंटीमीटर। तो चौदह पंचे सत्तर, एक अंक बाद और यहाँ पे एक अंक बाद दो अंक बाद दशमलव हो जाएगा, तो यहाँ दो अंक बाद दशमलव लगा दिया, गुणे चालीस। और चूंकि वॉल्यूम है सब सेंटीमीटर में हो गया तो जो आयतन निकलेगा वो हमारा सेंटीमीटर क्यूब में निकलेगा। जीरो जीरो सात चौक अट्ठाईस, दो अंक बाद दशमलव लगा दिए यहां पर, तो अट्ठाईस सेंटीमीटर क्यूब, यानी जो आंसर निकल आएगा हमारा अट्ठाईस घन सेंटीमीटर। दूसरा सवाल कह रहा है नीचे दी गई भुजा की माप वाले घनों के आयतन ज्ञात कीजिए। तो हमें पहले पार्ट में भुजा का मान 12 सेंटीमीटर दिया गया है और हमें घन का आयतन ज्ञात करना है। क्योंकि घन की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों बराबर होती हैं तो भुजा यानी घन की कोर हमने ए मान ली, तो घन का आयतन और भुजा क्यूब हो जाएगा या ए क्यूब हो जाएगा, ए की घाते तीन। तो यह भुजा का मान है 12 सेंटीमीटर दिया गया है तो 12 सेंटीमीटर का क्यूब निकाल देंगे तो 12 का 12 में गुणा करेंगे एक सौ चवालीस आएगा और 144 में 12 का गुणा करेंगे तो हमारा निकलेगा 1728। जो 12 का क्यूब होता है यानी 12 का तीन बार गुणा, 12 गुणे 12 गुणे 12, 12 में 12 गुणा करेंगे 144 आएगा और 144 में जब 12 का गुणा कर देंगे तो हमारा 1728 और सेंटीमीटर की घातें तीन यानी 1728 घन सेंटीमीटर। सेकंड में घन की भुजा हमने ए मान ली तो ए बराबर हमको दिया छह दशमलव चार सेंटीमीटर और हमें घन का आयतन ज्ञात करना है तो घन का आयतन v बराबर हो जाएगा भुजा क्यूब यानी ए क्यूब। ए का मान हमें छह दशमलव चार सेंटीमीटर दिया गया तो छह दशमलव चार सेंटीमीटर क्यूब निकल आ गया यानी छह दशमलव चार गुणा छह दशमलव चार गुणा छह दशमलव चार सेंटीमीटर क्यूब। तो हम चौसठ में चौसठ का गुणा करेंगे तो गुणनफल आएगा चार हजार छियानवे, एक अंक बाद और एक अंक बाद दो अंक बाद दशमलव है तो यहां पर दो अंक बाद दशमलव लगा देंगे, गुणा ये छह दशमलव चार और घन का आयतन सेंटीमीटर क्यूब। चार हजार छियानवे चौसठ का गुणा करेंगे तो ये आएगा हमारा दो लाख बासठ हजार एक सौ चवालीस।
तो यहाँ पर एक अंक बाद दशमलव, यहाँ पर दो अंक बाद दशमलव, टोटल तीन अंक बाद दशमलव हो जाएगा। तो एक, दो, तीन अंक बाद दशमलव लगा देंगे तो हमारा आंसर निकल आएगा दो सौ बासठ दशमलव एक चार चार सेंटीमीटर क्यूब या घन सेंटीमीटर। दूसरे फोर्थ पार्ट में घन की भुजा हमको ए बराबर एक दशमलव तीन सेंटीमीटर दी गई है और घन का आयतन ज्ञात करना है तो घन का आयतन वी बराबर भुजा की घाते तीन या ए की घाते तीन हो जाएगा। ए का मान हमारा एक दशमलव तीन सेंटीमीटर है हमको की घाते तीन हो जाएगी हमारा, यानी एक दशमलव तीन का तीन बार गुणा करेंगे, एक दशमलव तीन घात तीन है क्योंकि गुणा एक दशमलव तीन गुणा एक दशमलव तीन और सेंटीमीटर गुणा सेंटीमीटर गुणा सेंटीमीटर तीन बार होगा तो हो जाएगा सेंटीमीटर की घाते तीन। तेरह में तेरह का गुणा कर एक सौ उनहत्तर आएगा, वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन, एक अंक बाद और एक अंक बाद दो अंक बाद दशमलव लग जाएगा, गुणा एक दशमलव तीन सेंटीमीटर क्यूब। अब 1.69 में 1.3 का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आएगा दो हजार एक सौ संतानवे, two thousand one hundred ninety seven. और यहाँ पर एक अंक बाद दशमलव, यहाँ पर दो अंक बाद दशमलव, तो एक दो तीन अंक बाद दशमलव लग जाएगा टोटल। यहाँ पर एक अंक बाद है और यहाँ पर दो अंक बाद है तो टोटल तीन अंक बाद लग जाएगा। तो आंसर आएगा two point one nine seven centimetre cube. घन के आयतन का मान निकल आएगा two point one nine seven centimetre cube. यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है एक कमरे की लंबाई पांच मीटर है, तो कमरे की लंबाई या लेंथ एल बराबर हो जाएगा पांच मीटर हमारा। कमरे की चौड़ाई चार मीटर दी है तो कमरे की चौड़ाई बी बराबर चार मीटर हो जाएगा। और कमरे की ऊंचाई तीन दशमलव पांच मीटर है तो एच का मान तीन दशमलव पांच मीटर हो जाएगा। कमरे का आयतन ज्ञात करना है तो कमरे का आयतन को ज्ञात कर, कमरे का आयतन कमरा घनाभ के आकार का होगा तो जो घनाभ का आयतन हो वही कमरे का आयतन होगा। तो घनाभ का आयतन हम जानते हैं लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई हो जाएगा। तो कमरे का आयतन हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, लंबाई यानी एल, चौड़ाई यानी बी, ऊंचाई यानी एच। तो सबके मान रख देते हैं, लंबाई का मान पांच मीटर, चौड़ाई का मान चार मीटर, ऊंचाई का मान तीन दशमलव पांच मीटर और मीटर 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 तीन बार गुणा हो जाए तो मीटर की घाते तीन या घन मीटर नहीं। पांच चौक बीस गुणा तीन दशमलव पांच मीटर क्यूब, तो जीरो लिख देंगे और पैंतीस में दो का पैंतीस दूनी सत्तर हो जाएगा हमारा। एक अंक बाद दशमलव, एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे तो मीटर क्यूब, तो आंसर आ जाएगा जो कमरे का आयतन निकलेगा वो हमारा सत्तर मीटर क्यूब निकलेगा। चलो नंबर चौथा हमसे कह रहा है दो घनाकार वस्तुएं हैं जिनकी कोरे क्रमशः दो सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर है। तो घनाकार वस्तु में जो भुजा की लंबाई होती है वही कोर की लंबाई कहलाती है। तो पहले वाले घन की कोर की लंबाई यानी भुजा की लंबाई ए वन हमने मान ली और ये हमको दो सेंटीमीटर दे रहा है।
और दूसरी वाले घन की कोर की लंबाई ए टू है, ये हमको चार सेंटीमीटर दे रहा है। फिर कह रहा है इनके आयतन V1 और V2 है, यानी जो पहले वाले घन का आयतन वो V1 है और दूसरे वाले घन का आयतन V2 है। तो इनके आयतन V1 और V2 में संबंध अनुपात ज्ञात कीजिए, यानी V1 अनुपात, यानी हमको V1 बटे V2 का मान हमको ज्ञात करना है। भाग द्वारा तुलना को अनुपात कहा जाता है, तो हम V1 में V2 का भाग कर देंगे तो फिर हमारा अनुपात निकल आएगा। तो हम जानते हैं कि घन का आयतन V बराबर होता है A की घाते तीन। तो पहला वाला घन है तो V1 बराबर A1 की घाते तीन हो जाएगा। दूसरे घन का आयतन V2 बराबर A2 की घाते तीन हो जाएगा हमारा। अब पहले वाले घन के आयतन दूसरे वाले घन के आयतन का भाग कर देंगे, यानी इसको मान लेते समीकरण नंबर एक, इसको मान लें समीकरण नंबर दो। तो समीकरण एक में समीकरण दो का भाग कर देंगे तो V1 one upon V two बराबर निकल आएगा A1 की घाते तीन बटे ए टू की घाते तीन, या इसको लिख सकते हैं पूरी घात तीन है, यानी ए वन बटे ए टू पूरे की घाते तीन। ए वन का मान रख देते, ए वन का मान हमको दो सेंटीमीटर दिया गया है तो दो सेंटीमीटर, ए टू का मान हमको चार सेंटीमीटर दिया गया है तो चार सेंटीमीटर रख देंगे। क्यूब था क्यूब करा दिया, दो सेंट दो सेंटी कट जाएगा, दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो बचेगा हमारा एक बटे दो की घाते तीन है हमारा। तो एक की घाते तीन यानी एक और दो की घाते तीन, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा, यानी V1 बटे we to मान एक बटे आठ निकला, तो इसमें अनुपात निकलेंगे तो V1 अनुपाते we to बराबर निकल आएगा एक अनुपाते आठ। ये हमारा आंसर हो जाएगा।